अच्छा जी, ये एक और एग्जांपल मैं आपको सिंपल moving average use करके आप छोटे टाइम फ्रेम में भी ट्रेड कर सकते हैं, जो कि मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपको सिर्फ दिखाना चाह रहा हूं कि ये पॉसिबल है। इस सिंपल सी स्ट्रैटेजी के साथ आप कोई आर एस आई नहीं यूज़ कर रहे हैं, आप सिंपल एक moving average यूज़ कर रहे हैं और आप प्राइस के साथ टिके हुए हैं। तो आपने थर्टी डेज थर्टी मिनट्स का चार्ट खोल लिया है, थर्टी मिनट्स का देखें जैसे जैसे छोटे छोटे टाइम फ्रेम में जाते जाएंगे वैसे वैसे आपका प्रॉफिट मार्जिन भी कम होता जाएगा और उसके साथ साथ आपके जो stop-loss हैं वो ज़्यादा हिट होने के चांसेस हैं, ठीक है। लेकिन अब हम जब छोटे सेटअप में जाएंगे तो हम अपनी moving average की जो लेंथ है वो नाइन कर लेंगे। यहाँ पे पहले हम फिफ्टी के ऊपर कर रहे थे, ठीक है। स्विंग ट्रेडिंग में हमने फिफ्टी पे की थी, day trading के अंदर हमने यानी कि जो फोर आवर्स के चार्ट के ऊपर हम ट्वेंटी डेज़ की यूज़ कर रहे थे, अब हम नाइन डेज़ की यूज़ करेंगे क्योंकि अब हमें ज़्यादा अग्रेसिव moving average चाहिए। इसको जब हम ऑन करेंगे तो सेम वही फार्मूला है, जब भी आपको एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल आपको नज़र आए moving average up trend के ऊपर, moving average up trend के ऊपर, तो आप उसको वहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम आ, एक ये सामने मुझे बड़ी प्यारी एग्जांपल नज़र आ रही है, ये देखें, ए, ये वाली, सॉरी, ओ ओ ये अलर्ट खुल गया, रिप्लाई में जाना हमने। यहाँ पर लेट से हम मार्केट में हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं ताकि आप लोगों को कैंडल की शक्ल भी सही तरह से नज़र आ सके। अब ये देखें, ये डाउन ट्रेंड में चल रही है, ग्रीन कैंडल उसके ऊपर बनी है, लेकिन we don't want to enter in down trend. मैंने आपको कहा है हमें नहीं पता कि यहाँ से प्राइस अभी और नीचे जानी है कि नहीं, तो हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि आ, हम वेट करेंगे कंफर्मेशन का। हम देखते हैं जी आगे क्या होता है। एक ग्रीन कैंडल बनती है, अभी भी अप ट्रेंड नहीं शुरू हुआ, I will not enter in this. हालांकि अगर मुझे कैंडल्स पढ़नी आती हो तो ये देखें बड़ी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल्स की रैली आ रही है ऊपर, तो it's a very bullish sign. लेकिन हम इस स्ट्रैटेजी में moving average को फॉलो कर रहे हैं तो हम सिर्फ उसको लेके चलेंगे। हम आगे चलते हैं तो अब हमारे पास एक बड़ी स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन आई है, एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल के बाद एक कैंडल बनी है, मैं एंटर हो सकता हूँ, लेकिन अभी भी मेरी moving average जो सी अप ट्रेंड में नहीं आई। मैं आगे करता हूँ तो अब मेरी moving average कर्व होना शुरू हो गई है, अब मैं यहाँ पर एंटर हो सकता हूँ। मैं एक और कंफर्मेशन भी अगर चाहता हूँ तो ये देखें कि मेरी moving average अब अप ट्रेंड में है। लेकिन क्या प्रॉब्लम क्या आई है कि अब मेरी moving average से मेरी प्राइस बहुत दूर जा चुकी है। ये जो ये वाला जो बीच का प्रॉफिट था ये मैंने मिस कर दिया है, ये वाला क्यों, ये वाला ये प्रॉफिट। अब मैं अगर यहाँ पे ख़रीदता हूँ तो यहाँ पे भी मैं ख़रीद सकता था, moving average के ऊपर बिल्कुल एक ग्रीन कैंडल बनी थी। अब ये आपने वक्त के साथ इसको देखना है कैसे, क्योंकि आप देखें पीछे से कैसी रैली चली आ रही है ग्रीन कैंडल्स की। और आपको अगर कैंडल्स वाली वीडियोस जाके दस दस दफ़ा देखें, ये सारी चीज़ें आपको बगैर moving average के पढ़नी आ जाएंगी, बिलीव मी। अच्छा, अब हम देखते हैं जी, हम लेट से यहाँ पर एंटर होते हैं और आगे अब हम ये moving average यूज़ कर रहे हैं नाइन डेज़ की थर्टी, थर्टी मिनट्स के चार्ट के ऊपर। देखें ये क्या हुआ, यहाँ पर आप एंटर हुए, लेट से आपने यहाँ पर एंट्री कर ली, ये आपने एंट्री की है, ये आपका stop-loss है, ठीक है जी। ये पिछली कैंडल का लोअर या उसी कैंडल का लोअर, इस केस में हम पिछली कैंडल का लोअर रखते हैं क्योंकि बड़ा छोटा सा डिफरेंट है, टू सेंट्स का डिफरेंट है। stop-loss मैंने आपको बताया कि आप थोड़ा सा ना बफर रख लेते हैं जब आप छोटे टाइम फ्रेम में ट्रेड कर रहे होते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखें कि हमारा जो टारगेट है वो इसका गैप मल्टीप्लाई बाय टू कर लें, मल्टीप्लाई बाय वन कर लें और वो रख लें, तो ये हमारे पास तकरीबन एट नाइन पॉइंट टू हमारा टारगेट होना चाहिए। यहाँ पर हमारा टारगेट अचीव हो चुका हुआ है इस वाले केस में, ये देखें यहाँ पे हमारा टारगेट अचीव हो चुका हुआ है। लेट्स से आप ये ट्रेड जीत गए हैं और अब आपको इस प्राइस मिली है, क्या आप एंटर होंगे इस वाली स्ट्रेटजी से? बताइए। नहीं, क्योंकि प्राइस moving average से बहुत दूर जा चुकी है, हमने एंटर नहीं होना, ठीक है। अब देखें प्राइस अब आहिस्ता आहिस्ता moving average के करीब आ रही है, ये एक एंट्री बन सकती थी। अप ट्रेंड में ग्रीन कैंडल बड़ी स्ट्रॉन्ग बनी है, दोबारा से आप एंटर हो सकते थे, ठीक है जी। अब होंगे एंटर, प्राइस नहीं, बहुत दूर जा चुकी है moving average से, हालांकि रैली है, हम, हम या यहाँ पर एंटर हो जाएं, यहाँ पर ये देखें यहाँ पर एंटर हो जाएं या इसी एंट्री को मेंटेन रखें, लेकिन अपना फिर stop-loss ऊपर लेके जाते रहें आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है। और यहाँ पर एंटर होना चाहिए, नहीं, लॉन्ग रन में देखें, ये देखें अब हुआ क्या है, बेसिकली आपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लाइन साथ साथ लगाई हुई है, उस वाली प्रैक्टिस को भी फॉलो कर रहे हैं, तो ये देखें बड़ी बड़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट थी, एक दो तीन चार दफ़ा यहाँ पे प्राइस हिट होती है। इसको जब ब्रेक किया है तो कैसे रैली लगी ऊपर। अब ये अगली सपोर्ट लाइन, अगली रेजिस्टेंस क्या है, अगली रेजिस्टेंस ये है, इसको अगर ब्रेक किया तो फिर इससे भी ऊपर जाएगी। अगर आपने ये, ये सपोर्ट को भी साथ यूज़, सॉरी रेजिस्टेंस और सपोर्ट लाइंस को भी आप साथ साथ यूज़ कर रहे हैं, तो आप कहते हैं ठीक है यार, मैं इस, अब मैं अपने ट्रेडिंग डिसीजन में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को भी ऐड करूंगा। आपने यहाँ पर बाय कर लिया और आपने लेट से यहाँ पे सोचा हुआ था कि यार ये बड़ा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ से तो प्राइस देखें इधर भी गिरी थी, इधर भी गिरी थी, इस दफ़ा फिर गिरेगी, लेकिन जब इसको ब्रेक कर दिया तो देखें कैसी प्राइस ऊपर गई। इसलिए मैंने आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस भी पढ़ाई थी कि जब आप उसको भी कंबाइन कर लेंगे इसके साथ तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, आप अपने प्रॉफिट्स को इंक्रीज़ कर सकेंगे। होपफुली आपको एग्जाम्पल ने क्लियर किया हो कॉन्सेप्ट्स को। अगली स्ट्रैटेजी पे चलते हैं।